Ready start. Philippines को ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइलें बेचने का सौदा होने के बाद भारत अब दुनिया के बड़े मिसाइल निर्यातक देशों में शामिल हो गया। रक्षा निर्यात के क्षेत्र में भारत की यह उपलब्धि मामूली नहीं है। हालांकि देश कई तरह के रक्षा सामान, उपकरण, हथियार और कलपुर्जों का निर्यात तो पहले से कर ही रहा है, पर मिसाइलें बेचने का सौदा पहली बार हुआ है। फिलीपींस के साथ हुआ यह करार रक्षा निर्यात को बढ़ावा देने की दिशा में मील का पत्थर है। यह इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि देश को रक्षा क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाने के लिए पिछले कुछ वर्षों में सरकार ने कई बड़े नीतिगत फैसले किए हैं और हथियारों व रक्षा उपकरणों के देश में ही निर्माण यानी मेक इन इंडिया पर जोर दिया है। फिलीपींस के साथ हुआ यह मिसाइल सौदा इसलिए भी अहम माना जा रहा है क्योंकि दूसरे एशियाई देश भी भारत से रक्षा सौदों में दिलचस्पी दिखा रहे हैं। थाईलैंड, वियतनाम और इंडोनेशिया जैसे देश भी भारत से मिसाइलें खरीदने का संकेत दे चुके हैं। इन देशों को असल खतरा चीन से है, इसलिए अपनी सेना को अत्याधुनिक बनाना इनकी मजबूरी हो गई है। जाहिर है भारत के लिए रक्षा सामान और मिसाइल जैसे हथियारों का कारोबार करने के लिए बड़ा बाजार सामने है। पिछले सात साल में भारत का रक्षा निर्यात जिस तेजी से बढ़ा है, उससे साबित हो गया है कि अब हम इस क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनने की ओर बढ़ चले हैं। रक्षा क्षेत्र में भारतीय कंपनियों ने न केवल हथियारों बल्कि सिम्युलेटर, टारपीडो प्रणाली, निगरानी और नियंत्रण प्रणाली, अंधेरे में देख सकने वाले उपकरण, बख्तरबंद वाहन, सुरक्षा वाहन, हथियार तलाशने वाले रडार, तटीय रडार प्रणाली जैसे उन्नत प्रणालियों का भी निर्यात किया है। यह भी कम बात नहीं है कि इस वक्त भारत सत्तर से ज़्यादा देशों को रक्षा उत्पाद बेच रहा है। आंकड़ों पर गौर करें तो पता चलेगा कि दो हज़ार चौदह पंद्रह में भारत का रक्षा निर्यात एक हज़ार नौ सौ चालीस करोड़ रुपए का था, जो दो हज़ार सत्रह अठारह में चार हज़ार छः सौ बयासी करोड़ रुपए का हो गया था और दो हज़ार अठारह उन्नीस में यह दस हज़ार करोड़ रुपए को पार कर गया था। एक साल में पाँच हज़ार करोड़ से ज़्यादा के इस उछाल से उत्साहित होकर सरकार ने अगले पाँच साल में पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए सालाना के रक्षा निर्यात का लक्ष्य रखा। गौरतलब है कि सरकार आकाश मिसाइलों की बिक्री को भी मंजूरी दे चुकी है और कई आसियान देशों के अलावा बहरीन, केन्या, सऊदी अरब, मिस्र, अल्जीरिया और संयुक्त अरब अमीरात जैसे देश भी इस मिसाइल की खरीद में दिलचस्पी दिखा रहे हैं। यह बड़ी बात है कि जो भारत कुछ साल पहले तक हथियारों के आयात पर निर्भर हुआ करता था, वह आज ज़्यादातर हथियार खुद बना रहा है। इसी का परिणाम है कि आज भारत आर्मेनिया जैसे देश को भी रक्षा सामान बेच रहा है, जो कभी रूस और पोलैंड जैसे देशों पर निर्भर था। बुलेट प्रूफ जैकेट बेचने के मामले में भी भारत अमेरिका, ब्रिटेन और जर्मनी के बाद चौथा देश बन गया है। इसमें कोई संदेह नहीं कि सरकार अगर देशी कंपनियों को प्रोत्साहन दे रक्षा सामान बनाने वाली नई कंपनियाँ शुरू करने पर गौर करें तो भारत निश्चित रूप से बड़ा निर्यातक बन सकता है। पर इस कारोबार के लिए कंपनियों को प्रतिस्पर्धी बनाने के साथ ही उन्हें लालफीताशाही के जाल से मुक्त करना होगा। गृह मंत्री अमित शाह ने घर-घर जाकर चुनाव प्रचार करने का अपना कार्यक्रम फिलहाल रोक दिया है। शनिवार को उत्तर प्रदेश के देवबंद में वे प्रचार करने गए थे, पर वहाँ उमड़ी भीड़ और निर्वाचन आयोग के निर्देशों का उल्लंघन होता देख उन्होंने अपना कार्यक्रम रद्द कर दिया।
अपने कार्यक्रम की अवधि 25 मिनट से घटाकर पाँच मिनट कर दी। दरअसल कोरोना के बढ़ते मामलों के मद्देनजर निर्वाचन आयोग ने राजनीतिक दलों की रैलियों पर रोक लगा रखी है। उचित दूरी बनाए रखने और सीमित संख्या में कार्यकर्ताओं, समर्थकों के साथ घर-घर प्रचार करने की इजाज़त है। इंटरनेट के जरिए प्रचार किया जा सकता है, पर उसमें भी ध्यान रखना जरूरी है कि अधिक भीड़-भाड़ न हो। इस लिहाज से गृह मंत्री का फैसला उचित कहा जा सकता है। हालांकि इसके पहले जब उन्होंने कैराना में घर-घर जाकर जनसंपर्क किया था, उस वक्त खासी भीड़ जुटी थी, जिसे लेकर विपक्षी दलों को उन पर निशाना साधने का मौका मिल गया था। कुछ दलों ने निर्वाचन आयोग से उनके खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई करने तक की मांग कर डाली थी। इसी तरह जनसंपर्क के दौरान उनके लोगों को पर्चे बांटने के तरीके पर भी ऐतराज जताया गया था। दरअसल निर्वाचन आयोग के ताज़ा दिशा निर्देशों का पालन करना तमाम राजनीतिक दलों के लिए इसलिए भी मुश्किल जान पड़ रहा है कि वे परंपरागत तरीके से बड़ी सभाएं जुटाकर और भीड़भाड़ के साथ चुनाव प्रचार करने के अभ्यस्त हैं। फिर अमित शाह जैसे लोगों की सुरक्षा आदि के इंतजाम में ही इतने लोग शामिल हो जाते हैं जो निर्वाचन आयोग की निर्धारित संख्या से अधिक हो जाते हैं। फिर जिस नेता का जितना बड़ा कद होता है, लोग भी उसी के हिसाब से जुटते हैं। उन्हें कैसे नियंत्रित किया जाए, यह देखना प्रशासन की जिम्मेदारी है। मगर चुनाव प्रचार के दौरान लोगों को रोकने के लिए प्रशासन उस तरह कड़े रुख अख्तियार नहीं कर सकता जैसा सरकारी कार्यक्रमों आदि के समय अख्तियार करता है, क्योंकि इससे मतदाता के नाराज होने की आशंका रहती है। ऐसे में खुद राजनेताओं से उम्मीद की जाती है कि वे अपने चुनाव प्रचार अभियानों को नियम कायदों के तहत संचालित करें। इस लिहाज से अमित शाह ने एक नज़ीर पेश की है। अब उम्मीद की जाती है कि दूसरे राजनेता भी इस दिशा में कोई उचित कदम उठाने का प्रयास करेंगे। निर्वाचन आयोग के सख्त निर्देश के बावजूद पांचों राज्यों में देखा जा रहा है कि तमाम राजनीतिक दल और उनके नेता आचार संहिता का पालन नहीं कर रहे। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल पंजाब में चुनाव प्रचार कर रहे हैं। उनकी रैलियों में भीड़ भी खूब आ रही है, मगर न तो उनके समर्थक उचित दूरी बनाए रखने का प्रयास करते और न खुद केजरीवाल कोरोना नियमों का पालन करते देखे जा रहे हैं। स्टॉप।